Hello, welcome to Fastsender.in the cloud WhatsApp sender. तो इस सॉफ्टवेयर को आप ट्राई करना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से जाकर आप साइन अप करके जो है कि आप इसका डेमो ले सकते हैं। 14 डेज फ्री डेमो आप ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए इसे कैसे यूज करना है इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले जो है कि लॉगिन पेज में जाकर यहाँ पर जो है कि आपको लॉगिन कर लेते हैं। अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया है तो साइन अप के बटन पर जाकर यहाँ पर अपना, अपना नाम और ईमेल एड्रेस और कंफर्म पासवर्ड करने के बाद साइन अप यहाँ पर जो है कि हम यहाँ पर कर लेंगे। साइन अप करने के बाद आपका जो है सक्सेसफुल क्रिएट हो जाएगा और उस आईडी पासवर्ड से जो है कि हम यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर सक्सेस का मैसेज आएगा और आप अपने डैशबोर्ड में आप जो है कि लॉगिन हो जाइएगा। तो ये हमारा जो है कि fast sender WhatsApp marketing software है। यहाँ पर आप डेमो के तौर पर जो है कि फ्री 2000 मैसेजेस जो है कि आप ट्राई करके देख सकते हैं और उसके बाद आपको परचेस करना है तो परचेस भी कर सकते हैं प्लान को अपग्रेड करके। यहाँ पर व्हाट्सएप के बटन पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका व्हाट्सएप का डैशबोर्ड होगा। यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको जो है कि एक क्यूआर कोड अपीयर होगा। इस क्यूआर कोड को हमें जो है कि बेसिकली स्कैन करना है। आप अपने मोबाइल के लिंक डिवाइस से जो है कि इसको ऐड करके स्कैन कर लेंगे। तो हम अपने मोबाइल को ओपन करके यहाँ पर स्कैन कर लेते हैं। स्कैन करते ही यहाँ पर जो है कि आपका लॉगिन हो जाएगा और यहाँ पर आपका जो है कि एक आइकन बन जाएगा आपका फ़ोन नंबर के साथ। इस नंबर पर जो है कि हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है कि आपका सारे और फीचर जो है कि एक्टिव हो जाएंगे और जो और जो है कि इसे आप जो है कि यूज कर सकते हैं। तो इस फीचर में क्या-क्या इसमें दिया हुआ है आप यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर प्रोफाइल मैनेजमेंट है, आपका जो है कि ऑटो रिस्पॉन्जर है ऑटो रिप्लाई के लिए, जब फर्स्ट टाइम आपका मैसेज करता है तो रिस्पॉन्स आएगा। बल्क मैसेजिंग है, बल्क में मैसेजेस सेंड करने के लिए। यहाँ पर CHATBOT है जो कि किसी पर्टिकुलर कीवर्ड पे जो है कि CHATBOT कर सकता है, रिप्लाई दे सकता है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। और नीचे की तरफ में आपका जो है कि टेम्पलेट, टेम्पलेट जो है कि button message on list message को जो है कि क्रिएट करने के लिए यहाँ पर टेम्पलेट का ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसे आप जो है कि टेम्पलेट क्रिएट करके जो है कि आप अपने बल्क मैसेजिंग में एंड जो है कि आपका और CHATBOT में यूज कर सकते हैं। एक्सपोर्ट ग्रुप है, ग्रुप का मेंबर जो है कि आप एक्सपोर्ट करते हैं लेटेस्ट जो है, और साथ ही साथ जो है कि रेस्ट एपीआई का भी ऑप्शन है जिससे आप जो है कि एपीआई को यूज कर सकते हैं आप अपने बिलिंग सॉफ्टवेयर वगैरह में जो है कि इंटीग्रेट करने के लिए। तो चलिए यहाँ पर जो है कि एक डेमो देखते हैं बल्क मैसेजिंग कैसे करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाएगा, contact group, create campaign, schedule. Contact group में क्या है कि यहाँ पर जो है कि आप अपने फ़ोन नंबर को जो है कि ऐड करके रख सकते हैं, सेव करके रख सकते हैं। तो एक एग्जांपल के लिए हम यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट नेम यहाँ पर डाल देते हैं और इसे जो है कि हम इसमें नंबर इंपोर्ट कर लेते हैं। इंपोर्ट करने के लिए इस आइकन में क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है कि आपको मिल जाएगा upload C S B, C S B के थ्रू अपलोड कर सकते हैं या फिर जो है कि सिंपली कॉपी पेस्ट यहाँ पर जो है आप कर सकते हैं। दो ऑप्शन है, यहाँ पर हमने दो कॉन्टैक्ट जो है कि डेमो के तौर पर जो कि इंपोर्ट कर दिया है। इसके बाद हम क्रिएट कैंपेन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे, text media, button and list. तो बटन एंड लिस्ट तब एक्टिव होंगे जब आप जो है कि टेम्पलेट क्रिएट करेंगे।
टेम्पलेट कैसे क्रिएट करना है ये भी हम देख लेते हैं। टेम्पलेट वाले आइकन पर जाएंगे, यहाँ पर बटन एंड लिस्ट आइकन जो है कि दो मिल जाएगा। दोनों में डिफरेंस क्या होता है कि बटन जो होता है मैसेज के नीचे जो है कि बटन के तौर पर यहाँ पर आपका जो है कि आपका मैसेज जाएगा, कुछ इस टाइप का रहेगा। और लिस्ट मैसेज क्या होता है कि यहाँ पर मैसेज रहेगा, उसके नीचे एक लिस्ट का एक ऑप्शन रहेगा, जैसे ही उस पर क्लिक किया जाएगा यहाँ पर सारे लिस्ट जो है कि आपके ओपन हो जाएंगे। तो दोनों में डिफरेंस बेसिकली यही होता है। और जिस टाइप का आपको मैसेज करना है वो आप जो है कि क्रिएट कर सकते हैं। BUTTON Message क्रिएट करने के लिए BUTTON Message टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे, ऐड न्यू करेंगे और यहाँ पर जो है कि हम अपने टेम्पलेट नाम एंटर करेंगे और टेम्पलेट डिटेल्स वगैरह जो है कि हम यहाँ पर फिल कर देंगे। जैसे कि हमने बटन वन यहाँ पर फिल कर दिया और कैप्शन जो हमें मैसेज भेजना है वो हमें मैसेज यहाँ पर डाल देंगे। इसके साथ जो है कि आप फाइल मैनेजर दिया हुआ है, इमेज वगैरह लगा सकते हैं। फुटर डिस्क्रिप्शन, फुटर में क्या जो क्या डिस्क्रिप्शन जाएगा वो एंटर कर सकते हैं। ऐड न्यू सेक्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाएगा, टेक्स्ट बटन, लिंक बटन और collection button. Text button simply एक जो है कि टेक्स्ट जाएगा और लिंक बटन में क्या होता है कि बटन, अम, अ, के साथ जो है कि आपका लिंक उसके अंदर इंटीग्रेट रहेगा, जैसे ही यूजर क्लिक करेगा लिंक ओपन हो जाएगा। कॉल एक्शन बटन क्या होता है कि यहाँ पर आप अपना फ़ोन नंबर एंटर कर सकते हैं, जैसे ही, अ, इस बटन पर क्लिक करेगा आपका जो है कि कॉल उस पर जो है कि लग जाएगा। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, जो भी आपको यूज करना है यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए टेक्स्ट बटन यूज कर लेते हैं और भी ऐड करने के लिए ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है हम ऐड कर लेते हैं, एक येस और नो बना सकते हैं। मैक्सिमम जो है कि आप थ्री जो है कि बटन आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। क्रिएट करने के बाद सबमिट पे आइकन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो है कि आपका सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। और भी आपको बटन बनाना है, ऐड न्यू के बटन पर जाके क्लिक कर सकते हैं। लिस्ट बटन बनाने के लिए लिस्ट बटन के टेम्पलेट में जाएंगे और यहाँ पर जो है कि लिस्ट का जो डिटेल है यहाँ पर फिल कर देते हैं। जैसे कि लिस्ट हमने डाला, ऑप्शन मेन्यू और फुटर डिस्क्रिप्शन, बटन लिस्ट हम यहाँ पर जो ऑप्शन दिखेगा वो डाल दिया। और ऐड सेक्शन पर जाएंगे, यहाँ पर जो है कि सेक्शन के नाम आपको दे देना है, ठीक है, किस सेक्शन के लिए। और यहाँ पर लिस्ट का जो है कि ऑप्शन दे देना है, कौन कौन सा जो है कि एक्शन यहाँ पर आपको देना है, जैसे कि व्हाट्सअप मार्केटिंग हो गया और उसके बाद जो है कि डिस्क्रिप्शन यहाँ पर एंटर आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे करने के बाद जैसे कि दो हमने लिस्ट एंटर कर लिया है और इसे क्रिएट कर लिया। अब वापस हम बल्क मैसेजिंग में जाएंगे और यहाँ पर जो है कि बल्क मैसेजिंग करने के लिए यहाँ पर जो है कि हम यहाँ पर क्रिएट कैंपेन पर जाएंगे और सारी डिटेल्स यहाँ पर फिल करने के बाद जो है कि यहाँ पर कर सकते हैं। अब बटन एंड लिस्ट का भी ऑप्शन आ चुका है, जो भी यूज करना है वो उस पर सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद जो है कि हम इसे शेड्यूल कर देंगे, तो हमारा जो है कि कैंपेन जो है कि शेड्यूल हो जाएगा। तो इसे फिल करने के बाद कैंपेन नाम यहाँ पर डाल देते हैं, ठीक है, और यहाँ पर जो है कि शेड्यूल कर सकते हैं। ये हमारा बल्क मैसेजिंग जो है कि शेड्यूल हो चुका है, ठीक है। अब जो है कि ये चला जाएगा। और भी ऐड करने के लिए क्रिएट कैंपेन जो है करके जो है कि मल्टीपल कैंपेन जो है कि आप रन कर सकते हैं और शेड्यूल कर सकते हैं। ओके गाइस, तो इसके बाद जो है कि हमारा CHATBOT भी है, CHATBOT में भी आप जो है कि यूज कर सकते हैं। ऐड न्यू के बटन पर जाएंगे और यहाँ पर CHATBOT का नाम एंटर करेंगे और बेसिकली यहाँ पर जो है कि कीवर्ड डालेंगे, कौन से कीवर्ड पे जो है कि हमारा ये रिप्लाई जाएगा, यानी ये मैसेज जाएगा। तो वो आप जो है कि मल्टीपल CHATBOT क्रिएट सकते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पर जो है कि हम हाय हेलो अगर कोई भी हमारे व्हाट्सएप पर भेजता है तो इससे जो है कि हम क्या रिप्लाई देंगे, तो तीन ऑप्शन यहाँ भी मिल जाएगा, टेक्स्ट, बटन और जो है कि लिस्ट। तो जो भी आपको यहाँ पर सेट करना है वो सिलेक्ट कर लीजिए और सेव कर दीजिए।
तो यहाँ पर हमने सेव कर दिया है और इसको जो ऐड कर दिया है और इसको टर्न ऑन टर्न ऑफ यहाँ का बटन है, आप कर सकते हैं। और भी ऐड करने के लिए यहाँ पर प्लस का आइकन ऐड न्यू पर जाकर जो है हम मल्टीपल CHATBOT क्रिएट कर सकते हैं और इसे जो है कि आप CHATBOT आप अपने व्हाट्सएप पर लगा सकते हैं, जो कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन के लिए जो है कि आपका एक्टिव रहता है। तो हमने यहाँ पर सेकंड वाला भी जो है कि सेव कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कि कीवर्ड डाल सकते हैं, जैसे कि प्राइस के बारे में कोई पूछे, ठीक है। अब इसको जो है कि हमने सेव कर दिया, तो ये हमारा सेव हो गया, ठीक है, हो गया हमारा। इसके बाद ऑटो रिस्पॉन्डर है। ऑटो रिस्पॉन्डर क्या होता है कि जब भी आपका जो है कि मैसेज पे कोई मैसेज करता है तो उसे फर्स्ट टाइम क्या रिस्पॉन्स करना है, क्या मैसेज देना है, तो बेसिकली वही ऑटो रिस्पॉन्डर होता है। तो ऑटो रिस्पॉन्डर रिस्पॉन्डर में आप जो है कि ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कोई फर्स्ट टाइम में मैसेज किया, यहाँ पर डिले भी सक, लगा सकते हैं टाइम मिनट कि दोबारा अगर फिर वो मैसेज करता है तो फिर आपको मैसेज देना कितने समय में मतलब आप दे सकते हैं। तो फर्स्ट टाइम जैसे ही कोई मैसेज करेगा आपका, ये ऑटो रिस्पॉन्डर ऑटो रिस्पॉन्स करेगा, ठीक है। तो ये ऐसे करके जो है कि आप यहाँ पर भी आप जो लगा सकते हैं, जैसे कि ऑल इंडिविजुअल ग्रुप, ये भी ऑप्शन हुआ है कि सारे में आप ऑटो रिस्पॉन्डर करना चाहते हैं या फिर नंबर पे करना चाहते हैं या फिर ग्रुप में करना चाहते हैं, तो सारे ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। Thank you for watching this video. अगर इसे परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको जो है कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगा, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Okay, thank you.